खामोशी की शक्ति सबको समर्पित है, आपने यकीनन असंख्यात समय शोर मचाते हुए बिताय होंगे। क्या ये वक्त आ गया है कि आप जीवन के नरम हिस्से को ध्यान दें, जो अक्सर अन देखा जाता है। खामोशी की शक्ति, यह रहस्य सुलजाती हुई आपके सामर्थ्य और लाभों के बारे में आपको एक नई द्रिष्टिकोन प्रदान करती है। यह सिर्फ ध्वनी की अनुपस्थिती के बारे में नहीं है, यह आत्म परीक्षन के लिए एक उपकरण है, आंतरिक शान्ति की एक मार्ग दर्शिका है, कार्यक्षमता के लिए एक रणनीती है और विवाद समाधान के लिए एक समाधान है। जब आप इन प्रिष्टों के माध्यम से यात्रा करेंगे, तो आप खुद को पूछेंगे कि खामोशी के कितने अनकहे रहस्य आपके व्यक्तिगत और संतु जीवन के लिए हो सकते हैं। और अनिद्रा जैसी समस्याएं भी हो सकती हैं। लेकिन जब आप खामोशी को अपनाते हैं, तो आप अपने मस्तिष्क को आवश्यक विश्राम देते हैं। यह एक रीसेट बटन दबाने के समान होता है, आपके तनावस्तर कम होते हैं, आपका ध्यान अवधारणा अवध प्रशिक स्टंब्रो एक दिन की शान्ति कोशिकाओं के निर्मान को प्रोथसाहित करती है, जो स्मृति से जुड़े एक मस्तिष्क क्षेत्र है। इसका मतलब है कि खामोशी आपकी स्मृति और अधिगम क्षमता को मजबूत कर सकती है। लेकिन यह सब कुछ नहीं है, खा आत्म चिंतन आपकी व्यक्तिगत विकास को बढ़ावा दे सकता है। वहीं चुपचाप रहने से आपके मस्तिष्क को स्वतंत्रता से घूमने देने से भी आपकी रचनात्मक्ता को उत्पन्न कर सकती है। एक दुनिया बेहद शोर भरी और ध्यान भट्टी में खामोशी क क्षणों को निकालना मुश्किल लगता है लेकिन इसमें प्रयास करने के लायक है। खामोशी सिर्फ ध्वनी की अनुपस्थिती नहीं है। यह आपके मस्तिष्क की कार्यक्षमता को बढ़ावा देने, तनाव को कम करने, स्वग्यान को बढ़ाने और रचनात्मक्ता को प अपेक्षित समय में ढूंडने का तरीका भी जाने। यदि आप सोचते हैं कि आपके दिन चर्या में ध्वनी की बारिश के बीच खामोशी ढूंडना असंभव है, तो यह सोच गलत है। खामोशी ढूंडना सिर्फ संभव है ही, बलकि यह साधारन भी हो सकता है, यदि पायोगी रणनीतियों का आवंटन करके शुरू करें। जैसे कि निश्चित समय का निरधारन करना, जियों ही आप उठते हैं जब दिन की ध्वनी शुरू होती है या रात को जब सब कुछ शान्त हो जाता है। आप अपने घर में एक शान्ति पूर्ण जगह बना सकते हैं जहां आप जाएं, दर्वाजा बंद करें और अपने विचारों के साथ अकेले हों। आपको यह स्थान चुनोती पूर्ण क्यों नहीं है जहां आप अपनी आंतरिक खामोशी का योगदान दे सकते हैं। आपको आश्चर्य होगा कि शारीरिक वातावरण आपके आंतरिक शान्ती में कितना सहायक हो सकता है। अन्यरणनीती सद्भाव अभ्यास करना है। इसमें वर्तमान क्षण पर ध्यान के इंद्रित करना, अपनी इंद्रियों और भावनाओं में ट्यून इन करना और बाधित विचारों को छोड़ देना शामिल है। ऐसा करके आप शोर के बीच भी शान्ती ढूंड सकते हैं। अंत में अपनी दिन चर्या गतिविधियों में शान्ती को मिलाने का विचार करें। जैसे कि आप हर हफ्ते एक शान्त रात का खाना खाएं, एक शान्त सेर पर जाएं या जब ड्राइव करते समय रेडियो बंद करें। शान्ती को साक करने से पहले यह महत्वपूर्ण है कि आप इसके साथ कैसे खामोशी को ढूंढें। इंतजार हो रहा होगा। आपका पहला आवेदन तो होगा कि अपने स्थान को तै करें जहां आप खामोशी के साथ एक अलता का अनुभव कर सकें। यह एक ऐसा स्थान होना चाहिए जहां आप जाकर दर्वाजा बंद कर सकते हैं और अपने विचारों के साथ अकेले हो सकते हैं। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि वास्तविक्ता कैसे योगदान देती है, लेकिन इसके अलावा खामोशी को अपनी दैनिक गतिविधियों में शामिल करने का भी विचार करें। उदाहरन के लिए आप हफते में एक शान्त रात का खाना खा सकते हैं, एक शान्त सैर पर जा सकते हैं या जब आप ड्राइव करते समय रेडियो बंद कर सकते हैं।